दोस्तों, आपने अक्सर लोगों को कहते हुए सुना होगा कि काश कोई पैसों वाला पेड़ होता जिसे हम घर में लगा लेते तो आराम से पैसे आते रहते। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसे ही पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे घर में लगाने के बाद पैसा चुंबक की तरह खिंचा आएगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे क्रासुला के पौधे के बारे में। फेंगशुई के अनुसार क्रासुला पौधा बहुत ही शुभ माना जाता है। इसे घर में लगाने से अपार पैसा घर में आने लगता है और इनकम के नए नए रास्ते अपने आप खुलते हैं और आपको धनवान बनते वक्त नहीं लगता है। दोस्तों, क्रासुला के पौधे को धन प्राप्ति का पौधा भी कहा जाता है। क्रासुला का पौधा लगाने की एक सही दिशा भी होती है, क्योंकि गलत दिशा में लगाया गया ये पौधा धन लाभ होने की बजाय आपको धनहान भी करा सकता है। दोस्तों, क्रासुला की पत्तियां मोटी होती हैं, लेकिन ये बहुत मुलायम होती हैं। ये पौधा बहुत ही तेज़ी से फैलता है। इसकी पत्तियां हल्की हरी और हल्की पीली सी होती हैं। इस पौधे को ज़्यादा धूप की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये पौधा छांव में भी बढ़ जाता है और बसंत ऋतु में इसमें तारे नुमा छोटे छोटे सफ़ेद या गुलाबी रंग के फूल भी खिलते हैं, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। आपको बता दें कि क्रासुला के पौधे को ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती, इसीलिए इसे आसानी से अपने घर में लगाया जा सकता है। इस पौधे की सबसे अच्छी बात यह है कि ये जल्दी सूखता नहीं है। इसे हफ्ते में दो या तीन बार पानी देना ही काफ़ी होता है। इसे आप अपने घर में किसी गमले में लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप भी क्रासुला का पौधा अपने घर में लगाने जा रहे हैं तो इसकी सही दिशा का जानना बेहद ही ज़रूरी होता है। आपको बता दें कि ये पौधा घर के मेन गेट के दाहिनी ओर लगाना चाहिए, यानी मेन गेट के राइट हैंड साइड में इस पौधे को लगाना शुभ होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार क्रासुला का पौधा घर में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ाता है। ऐसा माना जाता है कि इस पौधे को रखने से घर में धन वृद्धि होती है और ये पौधा धन को घर की तरफ खींचता है। अगर आपके घर में धन नहीं ठहरता है तो आप भी क्रासुला का पौधा लगा सकते हैं। कुछ ही दिनों में आप देखिएगा कि ये पौधा अपना असर दिखाना शुरू कर देगा और आपके घर में पैसों के साथ सुख शांति भी बरकरार रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।